Hello friends, welcome back on our YouTube channel Mr Mrs LLB. आज हम बात करने वाले हैं सेक्शन 20 की, जो Executive Magistrates के बारे में बात करता है। सेक्शन 20 से लेकर सेक्शन 23 तक एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट के बारे में बात होगी। तो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट मोस्टली जो है आईएएस ही होते हैं। स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंट कर देती है कि किसी आईएएस को एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट एंड वो जो है क्रिमिनल मैटर्स में डील करते हैं। तो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट से रिलेटेड जो प्रोविज़न है वो कई सारे सेक्शन में दे रखे हैं Crpc में, जैसे कि सेक्शन 107 से लेकर 110 तक मेंटेनेंस ऑफ पीस के बारे में मेनली बात की गई है। सेक्शन 133, सेक्शन 134, सेक्शन 145, सेक्शन 147, ये कुछ सेक्शन है जिसमें एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट वर्क करता है। ठीक है, सेक्शन 20 का जो सब सेक्शन 1 है कह रहा है कि हर डिस्ट्रिक्ट में एंड हर मेट्रोपॉलिटन एरिया में जो स्टेट गवर्नमेंट है वो कितने भी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट अपॉइंट कर सकती है एंड उस-, उसमें से एक जो है वो डिस्ट्रिक्ट एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट अपॉइंट करेगी। डिस्ट्रिक्ट एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट जो है वो अलग है। यहाँ पर ध्यान रखिए आपकी जो डिस्ट्रिक्ट जज से जो है जो कोर्ट में होते हैं, ठीक है, वो डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं, ठीक है, सेशन जज जिसको बोलते हैं, जो डिस्ट्रिक्ट जज है। लेकिन जो ये डिस्ट्रिक्ट एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट जो है ये अलग हैं। जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है वो बिल्कुल डिस्ट्रिक्ट जज से अलग है, पर्सन है। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कौन, जो डीसी भी बोलते हैं जिनको हम, जिनको या फिर डीएम भी बोलते हैं, जो मेनली सिविल मैटर्स में डील करते हैं या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव जो वर्क देखते हैं जिसमें यूपीएसएससी क्लियर कर रखा है, ठीक है, उस डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की, उस डीएम की यहाँ पर बात हो रही है। तो पूरे डिस्ट्रिक्ट में जो है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट एक ही होगा। अब आगे सबसेक्शन 2, जो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट अपॉइंट हुए हैं सबसेक्शन 1 में, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट ने जितने भी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट अपॉइंट किए हैं उनमें से एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट अपॉइंट कर देगी स्टेट गवर्नमेंट, एंड वो जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं उनके पास सारी पावर्स होंगी जो कि एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास होती हैं। अब आगे सेक्शन, सब सेक्शन जो है 3 है, वो कह रहा है कि कहीं पर अगर मजिस्ट्रेट का जो ऑफिस है वो वैकेंट हो जाता है, खाली हो जाता है, कोई भी रीज़न हो सकता है, ठीक है, तो जो नया पर्सन आएगा, एनी ऑफिसर जो है वो सक्सीड टेम्परेली, जो ऑफिसर टेम्परेली तौर पर आएगा उसके पास सभी पावर्स होंगी जो एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास थी, एंड सभी जो पाव-, जब वो पावर्स हैं एंड ड्यूटी हैं जो टेम्परेरी तौर पर आया है वो पर्सन जो है वो भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की जो पावर्स या फिर ड्यूटी दी गई है उसको वो एक्सरसाइज कर सकता है। सबसेक्शन 3 के अंदर ये बताया गया।
अब आगे सब सेक्शन फोर है, जो स्टेट गवर्नमेंट जो है किसी भी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को चार्ज दे सकती है किसी सब डिवीज़न या फिर सब डिवीज़न सब डिवीज़न का चार्ज दे सकती है। मतलब सब डिवीज़न का मतलब होता है तहसील का, जो डिस्ट्रिक्ट में आगे तहसील होती हैं। एक एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को सब डिवीज़न का चार्ज दिया जा सकता है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। एंड जो वो पर्सन जिसको चार्ज वो दिया गया है ड्यूटी मजिस्ट्रेट को जो वो चार्ज दिया गया है सब डिवीज़न का या फिर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को सब डिवीज़न मजिस्ट्रेट बोला जाता है। मतलब जैसे तहसील के अंदर अगर कोई आता है, ठीक है, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, तो उसको सब डिवीज़न एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट बोला जाता है। आगे इसका सबसेक्शन फोर का ए, जो स्टेट गवर्नमेंट है वो बाय जनरल और बाय स्पेशल ऑर्डर भी पावर स्टेट गवर्नमेंट के पास है, वो अपनी पावर्स को डेलीगेट कर सकती है, दे सकती है किसी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को। अब इसका सब सेक्शन फाइव जो है उसमें भी बताया गया है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो कमिश्नर ऑफ पुलिस, ठीक है, पुलिस का जो है इस इनको भी पावर्स दे सकती है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की। तो मतलब इस तरह से बताया गया इसके अंदर।